लोकसभा चुनाव 2024 की तैयारियों में जुटी भाजपा को उसके सहयोगी दल झटका देने वाले मुद्दों का समर्थन करते दिख रहे हैं। दरअसल, UP में बिहार के बाद जातीय जनगणना का मुद्दा अब बेहद प्रभावी मुद्दा माना जा रहा है। समाजवादी पार्टी ने इस मुद्दों को लेकर 2022 के विधानसभा चुनावों में ही मुखर रही है। पार्टी प्रमुख akhileshyadav इस मुद्दों को लेकर स्पष्ट राय रख रहे हैं। जातीय जनगणना को लेकर कांग्रेस के बदले रुख ने की राजनीतिक दलों को बेचैन कर दिया है। लोकसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियां रणनीति बनाने में जुटी हुई हैं। हर कोई अपने अपने दांव चल रहा है। हर पार्टी अपने कोर वोटर को लुभाने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती। इसी कड़ी में सत्तारूढ़ भाजपा का प्रमुख सहयोगी अपना दल सोनेलाल अगले महीने अयोध्या में अपने स्थापना दिवस कार्यक्रम में जाति आधारित जनगणना की मांग तेज करने वाला है। कांग्रेस समेत कई विपक्षी दल भी यही मांग उठाते आ रहे हैं। बिहार के जातिगत सर्वे के आंकड़े जारी होने के बाद इस मांग ने और तेजी पकड़ी है। ऐसे में अब अपना दल एस के भी जाति आधारित जनगणना की मांग तेज करने से भाजपा की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। पार्टी अध्यक्ष और केंद्रीय मंत्री anupriya patel ने हाल ही में उत्तर प्रदेश में एक कार्यक्रम में अपने पिता और पार्टी के संस्थापक सोनेलाल पटेल की जनसंख्या के प्रतिशत के आधार पर संसाधनों का विभाजन करने की इच्छा का हवाला देते हुए भी जाति आधारित जनगणना की वकालत की थी। अपना दल एस अपने संस्थापक सोनेलाल पटेल की इच्छा के अनुरूप अपनी स्थापना के बाद से ही जाति आधारित जनगणना की मांग कर रहा है। अपना दल सोनेलाल अपनी आगामी रैली में इन मुद्दों को उठाने वाली है। अंग्रेजी न्यूज़पेपर टीओआई के अनुसार अपना दल के सूत्रों ने कहा कि पार्टी अपने उनतीसवें स्थापना दिवस के अवसर पर 4 नवंबर को एक मेगा रैली आयोजित करने पर काम कर रही है, जहां वह अपने सभी वैचारिक मुद्दों पर बात करेगी, खासकर उन मुद्दों पर जो पिछड़ों और दलितों के लिए मायने रखते हैं, क्योंकि वे पार्टी के मूल मुद्दे हैं। पार्टी सूत्रों ने कहा कि पार्टी रैली में जाति आधारित जनगणना की मांग भी उठाएगी, क्योंकि वह हमेशा जनसंख्या के आधार पर संसाधनों के विभाजन की समर्थक रही है। अपना दल सोनेलाल पूर्वी UP में कुर्मियों के बीच आधार वाली पार्टी है और मुख्य रूप से इस समुदाय और obc के अन्य वर्गों से अपना समर्थन प्राप्त करती है। अपना दल एस ऐसे समय में जाति आधारित जनगणना की वकालत कर रही है जब कांग्रेस हिंदी पट्टी में obc राजनीति में पैठ बनाने के लिए खुलकर उसके समर्थन में आई है। पार्टी अध्यक्ष anupriya patel obc creamy layer के लिए आय सीमा में वृद्धि की मांग भी करेंगी। पटेल जाति से कुर्मी और स्वयं एक obc हैं। वे मांग कर रही हैं कि obc क्रीमी लेयर के लिए आय सीमा को बढ़ाकर 15 लाख रुपए प्रति वर्ष की जानी चाहिए। मोदी सरकार के दौरान इसे 6 लाख से बढ़ाकर 8 रुपए लाख कर दिया गया।